हेलो दोस्तो कोशिन पाइक मैं आप सभी का बहुसे स्वागत है एक टीचर से चर्डेट एक न्यू रिखुर्मेंट के साथ आपके साहने फिर से हाजिर हुए है इसमें हम जानेगे कि teacher की जो recommend आई है को कौनकों से post के लिए है और कितनी requirement है और कहां से requirement आई है तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक request है इस वीडियो को अपने दोस्तों से share कीजिए और चैनल को subscribe कर ले ताकि आपको teacher related requirement की जानकारी की notification मिलती रहे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं, तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, यह है और रिकुमेंट की पीडियेफ, अगर दोस्तों अगर आपको यह देखने में थुछा उल्टा लग रहे हैं, तो इसको फुल स्क्रीन कर लिजे, ताकि आपको फिर सीधा लगे, देख तो जो आप देख सकते हैं, वो कॉन्चेक्श रुल पेसिस पे है, इसका वक इन इंटरवीव होगा, इंटरव्य एसी पे लिया जाएगा, तो बात करते हैं, जैसा क्या आप देख सकते हैं, पहला है पोस्ट के जो टीजर PGT पे, इसमें आप देख सकते हैं, जो सब्जेक् mathematics, commerce, history और हिंदी पर सभी पर एक एक पोस्ट है और जो qualification है इसकी वो आपकी post graduate होनी चाहिए MSC education में या फिर post graduation MSC course of regional institute of education of NCRT in the concerned subject होना चाहिए आपका 50% से और जैसा कि आप देख सकते हैं जो date of interview और timing है वो आपके सामने दे रखा है 21 पे 2019 को है 10 से लेके एक बज़ तक अब नीचे आप देख सकते हैं नीचे और physical education की भी एक post है इसके बाद guidance counselor की एक post है और जो इसकी payment है वो आपकी 27,500 रुपए मिलेगा और computer application knowledge undesirable है और सभी के interview date 21 पांस 2019 को होगी तो next आप आते हैं train के जो टीचर की recommend है और इसमें आप देख सकते हैं जो recommend जो पोश्ट निकलिया यह साइन से फिजिक्स की है English, mathematics, Hindi, Sanskrit की है और जो qualification है आपकी 4 years integrated BSc education या फिर BSc बेड चाहिए डेगरी चाहिए रेकुगनाइज चाहिए 50% के साथ या फिर bachelor degree with 50% चाहिए उनी चाहिए आपके साथ BID के साथ और जो इसकी interview की जो date है इसकी है बाइस पांस 2019 को है दस बज़े से लेके एक बज़े तक है और जो नीचे को subject इसका दो से पांच छे फिर और इसकी जो पेमेंट होगी 26,250 रुपए होगी अब आते हैं अब देखते हैं वर्ट्स एक्सपिरियंस टीचर जिसमें योगा की एक पोस्ट है जिसमें गिजरेशन होने चाहिए और एक साल की योगा के ट्रेंड इन योगा फ्रम इंस्ट्यूट होनी चाहिए और कंप्यूटर नॉलेज के साथ जो और जो इसकी पेमेंट होगी होगी 27,250 रुपए है और जो इसकी इंटर्व्यू डेट है वो 23,5 2019 को होगी 10 से लेके एक वज़तर तो आप नीचे देखते हैं आपकी जो एक वे चाहिए अगर है तो कंप्यूटर नॉलेज के साथ और जो इसकी पेमेंट है 26,250 और जो इसका इंटर्व्यू डेट है वो 23 में 2019 को 10 बचे से एक वज़तर होगी अब देखते हैं कंप्यूटर साइंस की एक पोश्ट है जिसमें आपको जो क्वालिफिकेशन है वो 3S डिप्रोमा चाहिए कंप्यूटर साइंस से और एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और जो इसकी पेमेंट है वो 26,250 और जो इसका इंटर्व्यू डेट है वो 23 23 पांच 2019 से लेके है 10 से लेके एक विज़ तक तब एक वेकंशी है डान्स की वेकंशी है जैसा कि आप देख सकते हैं तो इसमें जो क्वालिफिकेशन है बैचलर डिग्री इन फाइन आर्ट्स होनी चाहिए और डिप्लोमा इन डान्स फॉर रिगनाइज इस्टिशन होनी चाहिए सर्टिफिकेट को सिंट क्लासिकल डान्स होनी चाहिए और एक्स्पीरेंस होनी चाहिए और जो इसकी पेमेंट है वो 26,250 है और जो इसका इंट्रिव्यू डेट है तैईस पांच 2019 को है और इसका टाइमिंग है दस से लेके एक विज़ तक है अब आते हैं ड्रामा एक वेकेंसी ड्रामा की एक वेकेंसी है जिसमें विज़िकेशन आपकी बैचले डिग्री इंड्रामा होना चाहिए आपका और जो बीएड डिग्री विद डिप्लोमा इन ड्रामा होना चाहिए और जो डिजारेवल है आपका प्रोफेंसी इन टीचिंग हिंदी इन इंगलिश मेडियम और जो इसकी पेमेंट है 26,250 है और जो इसका इंटेव्यू डेट है 23,05 2019 को है और इसका टाइमिंग 10 से लेके एक बज़ है और जो इसकी कौलिफिकेशन है 12 होनी चाहिए 12 के साथ डीएड या बीएड होनी चाहिए और कंप्यूटर नॉलेज डिजारेवल है और जो इसकी पेमेंट है वो 21,250 है और जो इसका इंटेव्यू डेट है वो 23 में 2019 को है दो बज़े से साम को 6 बज़ तक जैसा कि आप द और यह दो पोश्ट और हैं फिजिक्स के और कंप्यूटर साइंस के जिसमें फिजिक्स की जो क्वालिफिकेशन है बीएसी पीसी एम होनी चाहिए और कंप्यूटर नॉलेज सभी में डिजारेवल है और जिसकी पेमेंट होगी 17,000 और जिसका जो इंटेव्यू डेट है 23 मे 2019 को होगा और जिसका टाइमिंग ये 2 बज़े से लेके 6 बज़ तक और एक जो बचा कंप्यूटर साइंस जिसमें बीएसी इन कंप्यूटर साइंस चाहिए डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस होनी चाहिए एक्सपीरियंस के साथ और कंप्यूटर नॉलेज चाहिए कंप् और भर सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं PGT के लिए 45 साल, DGT के लिए 35 साल और PRT और लेब इस्टिशन के लिए 30 साल भर सकते हैं और category wise के लिए अलग से अपना इनको मिलेगा जैसे अब बाकी के डिटेल के लिए आप देख सकते हैं इसके वेबसाइट पर जाके riemysore.ac.in इस पर आप जाके पूरी देख सकते हैं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो अपने दोस्तों के शाद शेयर की कर दिखेंगे जी जो दोस्त पीचे की तैयारी कर रहे है और चैनल को सस्क्राइब जरू कर ले क्योंकि इस चैनल पर आपको टीचर से रिलेक्टेड अपडेट्स मिलती रहेंगी अब आपको बताते रहेंगे तो थैंक्यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए झाल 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